हेलो फ्रेंट्स वेल्कम तू माई चैनल इए अब दी इंग्लिश व्रादेगनी फ्रेंट्स आज हम देखने जारें किया और लेशन 57 जहां पर हम देखेंगे कि नरेशन क्या होता है इसकी यूजिस क्या होते है और कब और किस कंडिशन में हमें नरेशन की जुरत पढ़ने वाली है फ्रेंट्स ऐसा कहा जाता है कि इंग्लिश को सबसे टॉफ लेशन होता है वह नरेशन होता है बड़ाई प्रॉमिस मैं आप से वादा करता हूं कि अगर आपने नरेशन की पूरी स्क्रीज देख ली तो आपको नरेशन बिलकुल कटिन नहीं लगेगा वह आपको इजी लगने लगेगा बड़ लेशन को सुरू करने के पहले मैं आपसे कहना चाहता हूं कि आपको नरेशन का कॉंसरे से जुड़ते जाएंगे यानि प्लस होते जाएंगे और आप ऐसा नहीं कर सकते कि आप 20 का वीडियो उठा कर देख लिए और आपको नरेशन समझ में आजाएगा आपको पूरी सीरीज उसकी वास करनी होगी यहनि लेसन नमबर 67 से नरेशन इस्टार्ट हुआ है तो जब तक वो खट मन हो जाए तब तक आप उसको वास करते र संट्रीक्ट होता है किया बयान करना या नीर कहना और नरेट से वन गया क्या हमारा नरेशन जो की मैंने लिखयह ए न डापल रहेटी ए अलहीशन आप दो प्रकारवटे ईक तो होते हमारा क्या डाइर vac और दूसरा हमारा क्या होगा इनडलेक्ट इसको हम लोग डारेक्ट नरेशन या फिर डारेक्ट इस्पीज और इसको हम लोग क्या होते हैं इन्डारेक्ट इस्पीज इन्ही नरेशन दो प्रकार का होगा एक तो हमारा क्या हो जाएगा डारेक्ट नरेशन अब दूसरा हमारे क्या हो जाएगा इंडारिक नरेशन और इसको डायेक्ट इस्पीज और इंडारिक इस्पीज के नाम से भी जाना जाता है अब फ्रेंट्स बाव करते हैं कि आखिर हमें नरेशन की जरुरत कब पढ़ी तो माइंड कीज़े दो लोगों की बीच की बात है जब उसको किसी और से स्वेर्टियाज आए तो हमें नरेशन की जरुरत पढ़ती है मैं एक डाइग्राम मना के आखिर आखिर सम्झानी की कुर्शिस करता हूँ इसको ध्यांज देखे अगर यह हमारा A है और यह हमारा क्या हो गया अगर A B से कुछ कहे वो कुछ भी कह सकता है इस बात को मैंटी से तो अगर A B से कुछ कहे और B उसी बात को किसी तीसरे बेक्टी से सेहर करें यह तीसरे बेक्टी हो गया जो कि हमारा क्या हो गया तो बात को समझने की कोशिश कीजिएगा कि A ने B से कुछ का और B ने उसी बात को किसको बताया C को बताया और ऐसी कंडिशन जहाँ पर किसी की कही कही बात को कोई रखती है जो दूसरों को बताता है तब ही हमें नारेशन की जुरत बढ़ती है सोचे कि A है और B के पास आता है और वो कहता है कि You are a good player You are a good player ऐसा किसने कहा? A ने कहा और किससे कहा उसने? B से कहा अगर ये B इस बात को यहीं पर खत न कर दे ये किसी को ना बताया कि A नो से क्या कहा तो हमें नारेशन की ज़रुद नहीं पढ़ने वाली है लेकिन अगर ये B एक ही कही गई बात को किसी और को बताएगा तो उस कर्डिशन में में नरेशन की ज़रुद पढ़ने वाली है इस बात को माइंड कीजे कि जो A ने B से कहा था तो B के पास दो आप्शन होगे उसको बताने की लिए जैसे सोचे के A ने B से कहा कि you are a good player तो यहां पर जो good player हो कौन होगा ये B होगा तो अगर B ने एक ही कही गई बात को किसी और को बता दिया तो वो हमारा कहला है क्या direct narration इसको थोड़ा सा ध्यांचे सुनी और समझी कि अगर ये कोई लड़का है तो लड़का क्या होता है ही होता है अब सोचे कि लड़का मेरे पास आता है और वो कहता है कि you are a good player कि जो B था वो कौन बन गया मैं बन गया तो मैं यहां पर क्या बन जाओंगा मी अगर इसी बात को मैं आपको बताऊंगा तो मैं आपसे यही कहूंगा ना कि उसने मुझ से कहा अब उसने मुझ से कह यहां पर क्या लिखना होगा तो मुझ से कहा तो मुझे यहां पर क्या लिखना होगा मैं किसको बताने जा रहा हूं सी को बताने जा रहा हूं तो मैंने आप क्या बोला है सी से कि ही सैक्ट मी उसने मुझ से कहा और क्या कहा था उसने यूरा गुड प्लेयर और जितने सब्द उसने यूज किये जैसा उसने यूज किया जैसा इस्टेक्मेंट उसने मुझे बता देखिए दिर्णान से मैंने क्या लिए लिखा है कि YOU'RE A GOOD PAYA इस इन्वरेटट कॉमा की अंदर अरकितना और किसी की कही गई बात को हमेशना इंवर्टेट कॉमा में लिखना होता है तब ही जाती हुँ हमारा क्या कहलाता है डारिक्ट नरेशन यहिनि कहने का मतलग यह था कि किसी की कही गई बात को अगर मैं बिना परप्रट्र किये किसी और से कह दू तो वह हुमारा क्या कह रहेगा डारिक्ट नरेशन या फिर उसका उनलग डारिक्ट इस पीज भी कोई परिवर्द अगर मैं आपसे कहा he told me that अब ये बता सकते हैं आप इस यूगा मतलब किससे था याद रखी आपको हर एक प्रणाउन का मतलब क्या यहां पर कभी यू आएगा इस सेंटेज में कभी मी आएगा कभी योर आएगा कभी माई आएगा इस सब का आपको रिलेशन बनाना होगा औ इस आपके से देखिए एम게 कहा तब यू का मतलब कान हो गया और मनों किसे कहँ कोई रड़का है मेरे पास अता है और वो कहता है कि you are a good player तो अच्छा खिलाडी कौन हो गया मैं हो गया ना अगर मैंने आपसे कहा उतको उसने मुझसे कहा कि मैं अच्छा खिलाडी यह जो मैं था यह क्या था इसकी कहे गए बाकिमी बदलाव था क्योंकि इसने यूज किया था क्या यू और अब मैं यहां पर क्या लिख रहा हूँ यहां पर I लेख रहा हूँ और जैसे मैंने इसके सब्तों में बदलाव कर दिया तो क्या क्या कहलाएगा indirect narration तो कहने के मतलब यही था कि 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 कौई कही बाक में परिवर्तन ना करना जैसा उसने कहा था आपने किसी और को डिलीवर कर दिया, यानि बता दिया, तो वह कहलाएगा हमारा direct narrowition, और अगर आपने परिवर्तन कर दिया, तो वह हमारा क्या कहलाएगा, indirect narration कहलाएगा. अब friends बात करते हैं कि आप अपर total कैसे आया, that कैसे आया, इसकी चिंता आपको नहीं करनी है, यह सारी चीजे मैं इसी वीडियो में आपको explain करने जा रहा हूं, बस इस वीडियो में बने रही है और ध्यान से इस वीडियो को देखते रही है, friends मैं इसको मिटा रहा हूं फिलाल परवर्दा नहीं किया और इस पीज को किस में inverted comma के अंदर लिखा गया है, क्या आप देख सकते हैं, यह जो इस पीज थी ना, इसके दो पार्ट थे, एक तो inverted comma के बाहर वाला पार्ट, अब दूसरा हमारा क्या था, inverted comma के अंदर वाला पार्ट, अब जो inverted comma के बाहर वाला पा पार्ट होगा वो क्या कहलाएगा रिपोर्टिंग स्पीश और इन्वार्टिट स्पीश जो अंदर का पार्ट होता है वो कहलाता है क्या रिपोर्टिंग स्पीश में क्या होता है कहने वाला होता है और सुनने वाला होता है कई बार ऐसा होता है तो सुनने वाला यहां पर कर रहे हैं तो मुझे आपकी आवास को सुनाई दे रही है लेकिन आप ने बात किसे कह दी यह तो मुझे पता नहीं चलेगा ना तो माइंड किजे यहां पर यह आपजेक्ट कभी आ सकता है और कड़ी बार ऐसा होता है कि आपजेक्ट महीं आप उस सारे कॉंचेप्ट को मैं जरे-जरे करके क्लियर करूँगा बस आपको सारी वीडियो को अराम से सब्सक्राuse ऑब करते जाना है तो माइं किजे यह हमारा क्या हो गया रिपोर्डिंग स्पीज और हको पुरा वाख़ आप इक चीज़ ओर माइं यह जो डूर्पोर्डिंग पीस्टी इसमें सब्जेक्ट है वर्वेंड और यह क्या हो गया हमारा अब यह क्या था और इसको कैसे हम आगे रोस में को यूज़ करेंगे वो सारी ठीजे ध्यान से देखिए कि यहाँ पर देखिए जो हीट आना ये बला ही यह हमारा क्या कहलाएगा eclipse subject कात्राएगा आप इसको फुल फाम में लिकलएगा reporting subject और या जो say की ना है हमारी क्या कहलाएगी reporting गर्व कहलाएगी यहाँ पर जो me है ना यह हमारा क्या कहलाएगा तो आपको इसको confirm लिके लेना है reporting subject, reporting verb और reporting object क्योंकि आंगे चलके मैं आपसे ही बोलूँगा reporting object, reporting subject या फिर reporting verb जिसारी चीज़र आपको पहले सबस्ली है तब ही जाकर आगे काम बनने वाला है अब friends start करते हैं कि इस direct speech को indirect speech में कैसे बदल sommes उसके पहले आप यह समझेगा कि आज हमारी जो reporting speech है यह किसमे है, past में है reporting speech हमारी present और future में भी हो सकती है और अंदर का sentence, simple, negative, intuitive या डब्लियोज का भी हो सकता है पहले बात करते हैं कि जब reporting speech हमारी past में हो और reported speech का जो वाकिय है, उसकी शुरुवात कहां से हो, subject से हो यानि हमारा sentence हो, simple हो आफ्रेंच मैंड कीज़ेगा, मैं आपको रोल्स बताने जा रहा हूँ तो पहले आपको यह ध्यान देना है कि हमारी जो reporting speech है यानि यह वाले speech, यह past में ही होनी चाहिए इसको present और future में नहीं होना चाहिए क्योंकि अगर present और future में होगा इसके रोल्स बताने जाएंगे तो condition apply हो रही है कि reporting speech अगर past में हो और reported speech का जो वाकिया है, उसकी शुरुवात कहां से हो, subject से हो तब ही चाहिए इस सारे रोल्स आपको follow करने है तो पहला रोल्स नहींगा, कि reporting object होने पर हमें set2 को told में बदल देना है तो पहला काम हमें करना होगा क्या, कि जो reporting हमारा subject है उसको हमें यहाँ पर चुप चुप copy कर लेना है तो चलिए reporting subject का हमें copy कर लिया उसके बाद हमें यह देखना होगा, क्या हमारे reporting speech में reporting object है तो आप देख सकते हैं, यहाँ पर मैंने क्या लिकर me, यहाँ पर reporting object है और ऐसी condition में, इस set2 को पूरा का पूरा हटा देना है और इस कीज़ है कि मुझे क्या लिखना होगा, told लिखना होगा और फिर object को यहाँ पर हमें क्या करना होगा, copy करना होगा तो मैंन की से reporting speech पास्ट लिखना हो और reported speech का जो बाग के है, वो subject से सुरू हो रहा हो सबसे पहला काम होगा क्या है, कि reporting subject को आप copy करेंगे reporting object होने पर set2 को told में बतलेंगे और फिर reporting object को भी हाँ पर copy करेंगे और इस जो inverted comma है, इसको तोड़ने के लिए हमें किस का use करना होगा that का use करना होगा, तो that हमें use कर लिया इसके ठीक बाद आपको subject रखना होगा, बट आपको subject रखना होगा बट आपको subject रखते समय, खुद का sense ही use करना होगा क्या कि जो subject हमें you use किया है, ये किस के लिए सोचें कि इसने कहा था, he is sad to me, you तो इस you का मतलब कौन, me से हो गया न क्योंकि कोई लड़का है जो मेरे पास आता है और वो कहता, you are a good player तो अच्छा कि लाड़ी कौन हो गया, मैं और उसकी बातों में हमें परिवर्टन करना है तभी तो जाकर वो क्या बनेगा हमारा indirect narration तो इस you का मतलब किस से था, me इस me का जो subject होगा, वो क्या हो जाएगा, I हो जाएगा तो बहुत basic history करें इसको समझेगा इसको करके देखिएगा, practice करते रहिएगा अब दूसरी बात माइंड कीजे, कि अगर reporting speech हमारी past में है और reported speech में इस MR का प्रयोग किया गया है तो उस MR का हम लोग वोस बर में subject के according बदा देंगे अब देखिए, यहाँ पर मैंने I तो लिख दिया, अब यहाँ पर क्या लिखा था, R लेकिन यहाँ पर आपको M नहीं लिखना होगा क्योंकि इस MR का हमें was बर में बदलना है और I के साथ क्या लगा ना पढ़ता है was, कहाँ पर क्या लिखेंगे हम लोग was और उसके बाद क्या हो जाएगा, अगुट तो अब ध्याँ से देखें, यह हमारा क्या था, Directed Speech और यह हमारी क्या होगी है, Indirected Speech बस narration में हमें यही पढ़ना होगा, कि हर बाद हमें Directed Speech मिलेगी और उसको Indirected Speech में हमें बदल देना होगा अब एक example मैं आपके सामने और लिखने जा रहा हूँ, इसको भी ध्याँ से सुनिएगा और समझेगा तो अगर मैंने आपसे कहा होता, She said to me यहाँ पर ध्याँस देखी, अब बात फिर से हो रही है, लेकिन कोई लड़की है जो कि मुझसे बात कर लिए और वो कहा है, She said to me, I am a good player, I am a good player, तो क्या बता सकते हो कि यहाँ पर जो अच्छा खिलाडी है, वो कौन है, इस icon दब क्या होगा, She said to me, I am a good player, I am a good player, तो अच्छे खिलाडी कौन हो गई, वो लड़की न, तो यहाँ पर क्या अधने वाला ज्यास देखी, सबसे पहले reporting subject, वो copy कर लिया हमनी, reporting object था, तो set 2 को किसे मतल दिया, told me, इसके ठीट बार हमें क्या किया, यहाँ पर देखे, reporting object को copy किया, और inverted comma को हटाने के लिए हमें क्या रखना होगा, that, वो भी मैने यहाँ पर लगा दिया, अब इस subject को में बदलना है, तो इस icon मतलब किस से हो गया, C से, तो यहाँ पर मुझे क्या लिखना पड़ेगा, C लिखना पड़ेगा, और C के साथ भी हमें क्या लगाना पड़ता है, वाजी दो लगाना पड़ता है, तो sentence दिखे, complete हो चुका है, यह directly speech थी, जिसको indirect name लोग बदल चुके हैं, और वो क्या बनेगा, C told me that C was a good player, तो friends, ऐस ही छोटे-छोटे sentence लिजिए, और उसको आपस में change करनी की गोसे सीजी, यानि एक directly speech लिखे, और उसको indirect में बदले, पर आपको मैंड़े करना होगा, जब दी आप subject को बदलेंगे, तो आपको उसका relation बनाना होगा, तब ही जाके काम पड़ने वाल की, I hope को आपको यह वीड आपको भी practice करने होगे घर पर, तब ही जाके काम मनेगा, तो friends मिलते हैं फिर आप से अगले वीडियो में, see you next video, till then, bye bye